दोस्तों आज हम लोग जानेंगे कि एक Quartz room heater के अंदर क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है। तो चलिए जानते हैं। इसको जानने के लिए इसको खोलना होगा। ये दो हिस्सों में सेपरेट हो सकता है। चलिए इनको सेपरेट कर देते हैं। ये थिम्बल तो निकल गया है, इनको निकालना I think मुश्किल रहेगा। बेटर है कि मैं यहाँ से इसको डिस्कनेक्ट कर दूं। आगे वाला फिलामेंट वाला पोर्शन सेपरेट हो गया है और पीछे वाला पीछे वाले में इलेक्ट्रिकल सर्किट है जिसमें ए सी मेंस आ रही है, न्यूट्रल नीचे वाले स्विच से होके जा रही है फिलामेंट के एक साइड को, और जो फेस है वो इन स्विच के थ्रू जा रही है फिलामेंट के दूसरे साइड को, और दोनों पर कॉमन है ये लाइट। तो ये इलेक्ट्रिकल सर्किट हो गया और यहाँ पर है फिलामेंट। चलिए फिलामेंट को बाहर निकालते हैं। तो इनको निकालने का तरीका काफ़ी आसान है। ये जो पत्ती दे रखी है इसको बाहर निकालना है। ये पत्ती कुछ स्टेप्स निकल जाएगी। चलिए फिलामेंट को बाहर निकाल लेते हैं। तो ये है दोस्तों क्वार्ट्स का फिलामेंट, मतलब कि इस पूरी डिवाइस का मेन हार्ट। ये क्वार्ट्स की ट्यूब है जिसमें दोनों साइड चीनी मिट्टी के स्पेसर्स लगे हुए हैं और फाइनली कनेक्टर्स, और इनके अंदर क्या है, इनके अंदर है फिलामेंट। चलिए मैं आपको फिलामेंट को भी निकाल कर दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल सेम वैसे ही Resistive एलिमेंट जैसे कि Resistive हीटर्स में होता है, ब्लोअर्स में होता है या फिर कन्वेक्शन टाइप के हीटर्स में होता है, बिल्कुल वैसा ही एलिमेंट है। बस ये जो एलिमेंट है ये हीट को डायरेक्टली स्पेस में लिबरेट नहीं कर रहा है, ये लिबरेट कर रहा है इन this quartz tube. तो यहाँ पर जनरली इंफ्रारेड एमिशन हम लोग कंसिडर करते हैं। इंफ्रारेड जो लाइट एमिट हो रही है थ्रू this filament, ये इसके अंदर ट्रैप हो रही है, और जैसे इंटेंसिटी किसी सफिशिएंट वैल्यू से ज़्यादा हो जाती है तो ये जो ट्यूब है ये रेडिएट करना शुरू कर देती है। तो स्मॉलर आईआर्स को ये रेडिएट करती है, जो कि काफ़ी एफिशिएंटली इन्वायरमेंट को, स्पेस को हीट कर देती है। अगर ये ट्यूब ख़राब हो जाए, ऑल दो ट्यूब तो ख़राब होती नहीं, नीचे बीच का ये जो एलिमेंट है ये ख़राब होता है, आप एलिमेंट को बदल सकते हो या फिर आप पूरी ट्यूब को भी बदल सकते हो। ये हार्डली चालीस पचास रुपए की मार्केट में मिल जाती है, depending upon the quality, depending upon the element क्या आप ले रहे हो। तो फिजिक्स काफ़ी सिंपल है, इंफ्रारेड इस एलिमेंट से एमिट हो रही है जो कि ट्रैप हो रही है। Then after certain intensity ये जो क्वार्ट्ज की ट्यूब है ये इस इंफ्रारेड को एमिट कर दे रही है। तो अब सवाल यहाँ पर ये बनता है कि इन इंफ्रारेड हीटर्स के साथ कोई भी थर्मोस्टेट क्यों नहीं आता या फिर कोई भी ब्लोअर या फिर फैन क्यों नहीं आता। तो जैसे कि मैंने अपनी पुरानी Video में आप लोगों को बताया था, ये जितने भी I R type के इंफ्रारेड हीटर्स हैं इनमें जो हीट एमिट करती है वो स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। अगर आप हीटर के आगे बैठे हो तभी आपको गर्मी लगेगी, अगर आप पीछे साइड में हो तो गर्मी नहीं लगेगी। तो ऐसे केस में अगर थर्मोस्टेट लगा रहे हो तो कहाँ लगाओगे, आगे पीछे ऊपर नीचे दाएं बाएं। दूसरा सवाल दोस्तों यहाँ पर कि इनमें फ़ैन क्यों नहीं होता है। अब दोस्तों फ़ैन इसलिए नहीं होता क्योंकि यहाँ पर जो हीटिंग हो रही है वो इंफ्रारेड से हो रही है। इंफ्रारेड दोस्तों एयर में बहुत ही कम ऑब्जॉर्ब होती है, तो जो सराउंडिंग एयर है वो गर्म नहीं होती। और अब जब एयर गर्म नहीं हो रही है तो इन that case fan लगा के आप एयर को अगर फ्लो भी करवा देते हो, ब्लो भी करवा देते हो, तो हीट ट्रांसपोर्ट नहीं करेगी। तो जनरली कहानी यही है कि इस टाइप के जो हीटर्स हैं ये इंफ्रारेड लाइट को एमिट करते हैं और लाइट एयर को गर्म नहीं कर रही है। इसी वजह से फैन लगाने का या फिर ब्लो लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है। जब हवा गर्म ही नहीं हो रही है तो किसको रीडिस्ट्रीब्यूट करोगे? अगर गर्मी चाहिए तो आगे ही बैठना है, सीधी आएगी, चाहे आंधी चले चाहे तूफान चले, आगे हो आपको गर्मी मिलती रहेगी। ठीक है, फाइनली ये असेंबल हो गया है, वर्क कर रहा है और इसके नीचे वाला जो स्विच है वो भी अब वर्क करने लग गया है। तो अब आपको पता चल गया होगा कि एक क्वार्ट्ज हीटर के अंदर क्या होता है और ये कैसे वर्क करता है, क्यों इनके साथ थर्मोस्टेट नहीं आता है और क्यों कोई फैन नहीं होता है। अगर अभी भी आपका कोई सवाल हो, कोई क्वेश्चन हो, कोई क्वेरी हो इस हीटर को लेके, आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि आप सभी लोग इस Video को पसंद करेंगे, लाइक करेंगे और शेयर भी करेंगे ताकि और लोग भी जान पाए कि ये हीटर कैसे वर्क करता है। और अगर आप लोग मेरे इस चैनल में नए हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। अगर कर रहे हो तो साथ में जो बेल आइकन है, घंटे वाला जो निशान है, उसको ऑल करके बजा देना, दबा देना, ताकि आप लोगों से मेरी कोई फ्यूचर अपडेट, कोई फ्यूचर स्टेप की Video मिस ना हो पाए। नमस्कार, बाय बाय।